जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर जेडीयू और बीजेपी आमने सामने खड़ी हो गई है। आपको बता दें कि एक तरफ जहां मुख्यमंत्री nitish kumar ने कहा कि इसके लिए कोई कानून की ज़रूरत नहीं है, तो दूसरी तरफ बीजेपी के जो लोग हैं वो लगातार इस बात से कह रहे हैं कि यहाँ बिहार में कानून की ज़रूरत है। बीजेपी के एमएलसी ने यह कहा है कि जिस तरह से शराबबंदी में शराबबंदी के लिए कानून लाए हैं और जनसंख्या के लिए कानून नहीं लाने की बात कर रहे हैं, वाह नीतीश जी। यह बयान जो है बीजेपी के एमएलसी का है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए rjd के पूर्व विधायक और rjd के प्रवक्ता हैं shakti yadav, इनसे जानते हैं कि आखिर ये किस तरह से इस बात को देखते हैं।
जनसंख्या नियंत्रण, आम लोग जब जागरूक हो जाएंगे नियंत्रित हो जाएगा। शराबबंदी या जनसंख्या नियंत्रण के कानून के पचड़े में नया एजेंडा सेट करना चाहते हैं, ध्यान भटकाना चाहते हैं। यहाँ लोग बाढ़ से तबाह है, इस पे चर्चा नहीं हो रही है। सवाल उठता है कि देश के प्रधानमंत्री ये तन पिछड़ों का कोटा खा रहे हैं, एबीसी का, ओबीसी का, बिना अनुपालन किए बगैर उन्होंने परीक्षाएं प्रवेश होने का तिथि घोषित कर दिया नीट मामले में। आखिर घृणा क्यों एबीसी ओबीसी से भाई, साठ फीसदी आबादी वालों से वोट लेते हो इनका। यहाँ जनसंख्या और मोदी या योगी के चक्कर में लगे हुए हैं आप लोग। सबसे बड़ा सवाल ये मुंह बाए खड़ा है देश के अंदर में, जहां आंसू पोंछना चाहिए बाढ़ पीड़ितों को, वहां जनसंख्या नियंत्रण का ये पाठ पढ़ा रहे हैं। जहां आरक्षण का रोस्टर का अनुपालन होना चाहिए, वहां शराबबंदी कानून का हवाला दे रहे हैं ये लोग। सवाल उठता है कि देश से ज्वलंत मुद्दों से यूं ही जल रहा है, आम लोग परेशान हैं, चारों तरफ अराजकता की स्थिति है। जनसंख्या ने, ये वही दोनों दल लोग हैं, ये वही दोनों दल के लोग हैं जहां पर शादी किए बगैर कितने खेतों में पेड़ पौधे उगा दिए जाते हैं। ये आरएसएस संगठन है, पता कर लीजिए। जनसंख्या बढ़ाने वाले लोग हैं, जनसंख्या नियंत्रित करने वाले लोग नहीं हैं। और दूसरा जो महिला को जागरूक होने की बात कर रहे हैं, उनका भी अतीत सुनहरा ही है पौधा उगाने में।
बाढ़ की बात कर रहे हैं तो तमाम जो सांसद हैं वो गायब हैं और सवाल ये भी खड़े हो रहे हैं सत्ता पक्ष के कि लगातार विपक्ष के नेता बाहर रहते हैं और अभी बाढ़ पीड़ितों से मिलने भी नहीं गए।
चालीस में से उनचालीस सांसद एनडीए के हैं भैया, तो उनचालीस सांसद जब एनडीए के हैं तो समझ लीजिए उनको क्या मतलब है लाचारी बेबसी भुखमरी से। बाढ़ के बाढ़ में जनता रोटी के लिए, अनाज के लिए, पशु जो है चारे, पशु के चारे के लिए त्राहिमाम कर रही है, कोई उन तक पहुंच कहाँ रहा है? पानी सूखेगा तो ये बोरा सरकार जो है अनाज वाला बोरा लेकर जाएगी, जनता भी दर्द भूल जाएगी। कभी-कभी उन प्रतिनिधियों को चुनने में जनता ही भूल कर जाती है। अब देखिए ना कि patna सड़ जाए गल जाए, जितना सड़ता है patna, जितना गलता है patna, उतना ही कमल खिलता है। पैंतीस वर्षों से patna में देख रहे हैं ना हालात किनकी है, उनकी है। तो जिन इलाकों में बाढ़ है उन इलाकों में आपको प्रतिनिधि दिखाई ही नहीं पड़ेंगे, क्योंकि उनको मतलब क्या है, पीड़ा से दर्द से कोई मतलब रहे तब ना। अपना सुख में आनंद है, बाकी भूल जाएगा लोग, दर्द भूल जाएगा लोग। नब्ज पकड़े हैं, कहीं ना कहीं बातों को समझते हैं, तो जनता की पीड़ा से उन लोग को लेना देना नहीं है। इन लोग एजेंडा सेट करने में लगा रहते हैं, हकमारी होते रहे, अपना बाकी चीज चलता रहे।
सवाल यह है कि विपक्ष के नेता जिस तरह से लगातार सवाल उठा नहीं रहे हैं, फिलहाल अभी सड़कों पर भी नजर नहीं आ रहे, ऐसा क्यों?
नेता प्रतिपक्ष तो रोज सवाल खड़ा कर रहे हैं, ये तो गजब स्थिति है भाई। इन बेशर्मों को सरकार को अपना ड्यूटी बजानी चाहिए, शर्म नहीं आती है इनको। सरकार के खजाने पर कुंडली मार करके पैसा अब बाहर है वो पानी की तरह, गैरवाजिब जितना अपराध अधिकारियों के दरबार में नीतीश कुमार जो कार्यक्रम चलाए, जितना रुपया बहन हुआ उतना उतना में तो बड़ा पीड़ितों का कम से कम आंसू पूछा जाता, जितना करोड़ रुपया यहाँ बह गया एक दिन के कार्यक्रम चलाने में। ये तो सरकारी खजानों के पैसे का इस्तेमाल दुख जनता के दुख दर्द में होना चाहिए ना, कि चेहरा चमकाने में होना चाहिए। और उल्टे सवाल नेता प्रतिपक्ष से, सत्ता की चाबी आप रखे हो, खजाने पर कुंडली मार के आप बैठे हो, जब आपको हम दर्पण दिखाते तो पीड़ा लगता हमको खोजते हो, और हमारी ड्यूटी जो हम तो कर ही रहे हैं। आप वहां पर राहत कौन पहुंचाएगा? राहत तो सरकार को पहुंचानी है। आप नेता प्रतिपक्ष से राहत पहुंचाने के अपेक्षा तो सरकार से हट जाइए, और नहीं संभल रहा तो इस्तीफा न कर दीजिए। नौटंकी क्यों कर रहे हो भाई सत्ता पर बैठ करके?
आप जनता दरबार की बात कर रहे हैं, जनता दरबार में tejashwi yadav ने कहा कि हम प्रतिदिन 200 लोगों से मिलते हैं, जिस पर जेडीयू का कहना है कि लोक संवाद का मतलब पता है tejashwi yadav को।
इनको अभी हमें का पढ़, पढ़ाई कर ले, लोक संवाद समझते हैं ये फर्जीवाड़ा हम ही को समझा रहे हैं। लोक संवाद बढ़िया से लोक संवाद का कितने मीनिंग होते जानकारी है? एकाक मीनिंग सिखा दिया नीतीश कुमार, क्या लोक संवाद के बारे समझा दिए हैं क्या? 146 लोगों से मिलने के लिए करोड़ों रुपया बहाने वाले लोग फर्जीवाड़े आंकड़े प्रस्तुत करते हैं, लोक संवाद की बात करते हैं। कौन कौन दरबार बना करके आप लोगों ने क्या क्या किया, अपना इमेज बिल्डिंग किया, इमेज इमेज रहा ही नहीं तो बिल्डिंग कहां से होगा? इवेंट तो इसी के लिए नहीं किया अपना। वो कौन से सवालात थे जो मुख्यमंत्री के सामने खड़ा था, जो राज्य के परिवर्तन के लिए था, राज्य में नया लकीर खींचने के लिए था, एक नया आयाम देना था विकास को, उसके लिए था। अरे तो जो रोजमर्रा की चीज है, जो डीएम को देखना है, प्रभारी मंत्रियों को देखना है, उनका विषय था, और वो विषय नीतीश कुमार के सामने आ रहा है, मुख्यमंत्री के सामने आ रहा है। इनके जो बेशर्म लोग हैं पता नहीं क्या क्या बोल जाते हैं।
तो ये थे हमारे साथ rjd के प्रवक्ता Shakti Yadav. कई सवाल थे और भी अपडेट्स देंगे, बने News4Nation के साथ। नमस्कार।